हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज की इस वीडियो में जैसा मैंने कल डिस्कस किया था कि rajasthan subinspector का जो परीक्षा परिणाम है उसको लेकर के राजस्थान सरकार और विद्यार्थियों के बीच काफ़ी बवाल मचा हुआ है। विद्यार्थी जो है वो ये कह रहे हैं कि जो परीक्षा का परिणाम है वो घोषित नहीं होना चाहिए। और इसमें दोस्तों ऐसा है कि 60% विद्यार्थी तो ये कह रहे हैं कि परीक्षा परिणाम घोषित नहीं होना चाहिए, 40% विद्यार्थी ये बात कह रहे हैं कि परीक्षा का परिणाम घोषित होना चाहिए। और जो गवर्नमेंट है वो ये कह रही है कि परीक्षा का परिणाम जल्द ही हम जारी करेंगे। लेकिन जो विद्यार्थी हैं वो जो मना कर रहे हैं परीक्षा परिणाम को लेकर के, वो ये कह रहे हैं कि जो परीक्षाएं हैं वो लीक हुई थी तीनों दिन, 13, 14 और 15 तारीख को परीक्षा जो है वो लीक हुई थी। परीक्षा का जो पैटर्न है वो सबसे पहले पता लग गया था लोगों को। कहीं से तो वीडियो वायरल हुई थी सेंटर की, कहीं से ओएमआर शीट लीक हुई थी और कहीं से जो है क्वेश्चन आउट हुए थे। तो जिसको लेकर के स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि हम लोग अगर परीक्षा परिणाम घोषित होता है तो हम लोग वहाँ पर धरना प्रदर्शन करेंगे बोर्ड मुख्यालय के सामने। तो आज एक नई अपडेट हो रही है, क्या अपडेट आई है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो के बिल्कुल लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक ऑफिशियल न्यूज़पेपर की कटिंग है जिसमें बताया गया subinspector भर्ती 2021 में बढ़ता विवाद, अब बेरोजगारों की अदालत से गुहार। यानी कि अब जो बेरोजगार हैं वो अदालत का दरवाज़ा खटखटाने को लेकर के कह रहे हैं। जयपुर से न्यूज़ आई है, क्या करीब 5 साल के लंबे इंतजार के बाद एसआई यानी कि subinspector भर्ती 2021 का आयोजन 13 से 15 सितंबर तक हुआ था। आठ सौ उनसठ पदों पर आयोजित हुई परीक्षा में करीब 7,95,000 से ज़्यादा बेरोजगारों ने आवेदन किया। तो वहीं 13 से 15 सितंबर तक 3 चरणों में आयोजित इस परीक्षा में परीक्षार्थियों की उपस्थिति 48% रही। यानी कि दोस्तों आवेदन जो है वो 7,95,000 यानी अप्रोक्सीमेट आप यूँ मान सकते हो 8 लाख लोगों ने इसमें आवेदन किया था। लेकिन 8 लाख लोग आवेदन करने के बाद एग्जाम देने नहीं पहुंचे थे। एग्जाम देने सिर्फ और सिर्फ उनमें से 48% स्टूडेंट ही पहुंचे थे, ठीक है ना, जो कि 13, 14 और 15 तारीख को एग्जाम हुआ था उसके अंदर। अब परीक्षा के पहले चरण 13 सितंबर को पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। उसके बाद 14 दिसंबर को परीक्षा केंद्र के अंदर से वीडियो और 15 सितंबर को ओएमआर शीट की फोटो वायरल हुई, जिसके बाद परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों ने इस भर्ती परीक्षा को रद्द करवाने की मांग की, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होने पर आखिरकार अभ्यर्थियों को न्यायालय का दरवाजा खटखटाना पड़ा। यानी कि दोस्तों जो बोर्ड है उसको काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने ट्वीट किया था, एप्लीकेशंस लिखी गई थी कि सर ये जो भर्ती परीक्षा है इसको रद्द कराया जाए, लेकिन उनकी कोई भी मांग स्वीकार नहीं की गई। तो आखिरकार जो अभ्यर्थी हैं वो हाईकोर्ट में इसकी अपील लेकर के चले गए। भर्ती परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थी सुमित शर्मा ने कहा कि subinspector भर्ती परीक्षा का आयोजन पहले एक चरण में 4 सितंबर को होना था, लेकिन आरपीएससी की ओर से परीक्षा की तिथि में बदलाव करते हुए इसको 13 से 15 सितंबर तक आयोजित करवाने का फैसला लिया। यानी कि दोस्तों इसका जो पेपर है वो कौन लेती है? आरपीएससी लेती है, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन इसका पेपर ले रही थी। अब जो है विद्यार्थी इस पे ब्लेम लगा रहे हैं कि इन्होंने पहले 4 सितंबर का कहा था, अब इन्होंने 13 सितंबर का कहा बाद में, तो इसका मतलब अंदर यानी कि बोर्ड के अंदर से कोई ना कोई गड़बड़ी थी पेपर को लेकर के।
तो सुमित शर्मा ने क्या कहा कि परीक्षा की तिथि में बदलाव करते हुए इसको 13 से 15 सितंबर तक आयोजित करवाने का फैसला लिया। पहले दिन 13 सितंबर को पेपर बीकानेर से पाली तक पहुंचा और करीब 1000 लोगों तक पेपर सोशल मीडिया के माध्यम से पहुंचा। तो 14 सितंबर को जयपुर के एक परीक्षा केंद्र के अंदर का वीडियो भी वायरल हुआ। तो 15 सितंबर अलवर के एक परीक्षा केंद्र से ओएमआर शीट का फोटो वायरल हुआ। मामले में करीब 150 से ज़्यादा लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। तो इसको लेकर के दोस्तों जो अभ्यर्थी है वो कोर्ट में पहुंचे हैं। उन्होंने ये कहा है कि अगर यदि अदालत भी हमारी बात नहीं मानती है तो हम लोग बोर्ड और न्यायालय के सामने हम लोग अपना धरना प्रदर्शन करेंगे। इसके खिलाफ जो है कार्रवाई सख्त से सख्त करवाई जाएगी, क्योंकि अब जो स्टूडेंट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि जिनके पास पेपर पहले ही पहुंच चुका था, जिनके पास वीडियोस और ओएमआर शीट और क्वेश्चन सोशल मीडिया से पहुंच चुके थे, उन्हें तो फ़ायदा हो गया, लेकिन जो बाकी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मेहनत की है उनके साथ फिर नाइंसाफ़ी हो जाएगी। तो इसको लेकर के उन्होंने राजस्थान हाईकोर्ट में अपील दर्ज की है। अब देखते हैं कि क्या होता है, क्या गवर्नमेंट और आरपीएससी जो है वो इसका परीक्षा परिणाम घोषित करेंगे या फिर जो कोर्ट है वो क्या कहता है, इसके ऊपर कोर्ट का फैसला क्या आएगा वो भी देखना बाकी है। तो दोस्तों ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आप लोगों तक पहुंचा दूंगा। और जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए लिंक और मेरा नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट आप उन्हें भी विजिट कर सकते हैं। और आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर देना कि आपको क्या लगता है कि जो परीक्षा का परिणाम है वो घोषित होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और आप में से किस किस ने एसआई की परीक्षा दी थी, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।